कभी कभार मुझा आथ हैं पिछले सत्र में हमारी बहुत मजाक उड़ाइगे मैं नहीं जामता हूं इस प्रकार का भाशा का प्रवक जो कर रहे तक उचीत होता था यहां तक कह दिया का आपको वीजा दे रहे हैं पार्लमेंट माने का इस प्रकार का प्रयोग करने वाले लोगों को मैं और तो कुछ कहता नहीं हूं लेगि मैं इतना कहता हूं अंतराश्य स्थानों पर कुछ काम निर्धारी फोते हैं जिसको करने पड़ते हैं उन मिटिंगों में पहले के प्रधानमत्यों को भी जाना पड़ता था इस प्रधानमत्य को जाना पड़ता है अब भविश में जो आएक उसको भी जाना पड़ता है लेकिन वही एक मजाक का विशे बन जाए कि हमारी राजनिती इतनी नीचे आ गए है कि आपके पास मेरी आलोचना करने के लिए और कोई मुद्धे नहीं बचे लेकिन मैं कहना चाहता हूं अगर आपको देश की इतनी चिंता थी तो आप इस देश का प्रधानमत्री विदेश गया तो कितना समय कहां बिताया कभी उसकी भी तो जाच कर लेते कभी उसकी भी तो इंक्वारी कर लेते मैं आज कहना चाहता हूं जी मैं जपान गया तो जपान मेरे कारकम है मैंने एक क प्रवाने के लिए इसलिए किया गया को उन्होंने स्टेम सेल के अंदर जो रिसर्च की है मैंने जीतना पड़ा था तो मेरे मन में आया था शायद इनकी एक खोज हमारे काम आ सकती है क्योंकि मैं मैं जानता हूं मेरे देश के आदिवासी उनासी वाइच्छों को परम्त्वर गदू से सिकल सेल की भेंकर बिमारी से जूजरा पड़ रहा है और सिकल सेल की बिमारी कैंसर से भी भेंकर होती है जिन्होंने सिकल सेल की बिमारी वालों के भी से मैं पूछा है तो पता चलेगा ये कितनी पीडा दायक होती है और पीडी दर पीडी चलती है अभी तक उसकी कोई दबाई नहीं मिली है एक आशा लगी है कि stem cell के द्वारा sickle cell की बिमारी से मुक्षी हो जाए हम गए तो वहां गए उनसे चर्चा की और बैंगलोर के हमारे science institute साथ आज उस दिशा में हमारा काम हो रहा है कि stem cells के द्वारा हमारे युवा साइंटिस कुछ खोज करें मेरे आदिवासी भाहियों को पीड़ी दर पीड़ी जो परेशानियों से जिन्द की गुजारनी पड़ती है उससे वो बहारा है अम ऑस्टेलिया गए है जी ट्वेंटी समीट में गए है हम कहां गए है मैं उस किसानों की agriculture scientist को मिलने गया उनके lab में गया जिनोंने प्रती हेक्टर जादा चना उगाने का और सबसे खराब धरती पर चना उगाने का सफल प्रयोप किया था रिसर्च किया था कहीं पढ़ा था मैंने मेरे मन में पढ़ा था मैं उनके पांद गया हूँ हमारे देश को पल्सिस में हम बहुत पीछे हैं देश को पल्सिस की ज़रूरत है गरीब आज भी को नुट्रेशन फूड के लिए प्रोटीन चिरूरत है हमारे देश के गरीब को प्रोटीन मिलता है दाल में से पल्सिसमा से मिलता है अगर हम किसान हमारा किसान अच्छी माता में पल्सिस पैदा कर सकता है अगर प्रती हेक्टर जादा पल्सिस पैदा कर सकता है तो उसको भी अच्छी आए मिलेगी और हमारे गरीबता भी भला होगा और इसलिए में उन साइंटिर को पाद जाकर गंटे बिताें युक्तुत से बताये मेरे देश के किसाने को जादाrealिक सब्सित पार्डक्राएं पार्ण के पारे ज का रास्ता हो सकता है उन्होंने के लिए उन्हों केले मैं कुछ नहीं खोच की थी मैं समझदा चाता मुझे पुरा पता नहीं था तो मैं ऐसे ही चला गया उनके पास उनके साथ बैठा उनकी लेप देखी उनके प्रवल देखी उन्होंने केले में नुट्रेशन वैल्यू बढ़ाने में बहुत सफलता पाई है अधिक विटामीन को पाने की सफलता पाई है केला ये अमीरों का फल नहीं है मेरे भाईयो भेनों केला केला ये गरीब से गरीब का फल होगा अगर केला उसमें निट्रिशन वैल्यू बढ़ता है विटामीन अगर जादा अच्छे मिलते हैं और इस प्रकार की खोट के साथ केला बनता है तो मेरे देश का गरीब से गरीब केला खाएगा उसको ज़्यादा थाकत बिलेगी अगर विदेश जाते हैं तो इस काम के लिए जाते हैं देश का गरीब हमारे दिमाग में होता है देश का आधिवासी हमारे दिमाग में होता है देश का किसान हमारे दिमाग में होता है और दुनिया में दुनिया में जो भी अच्छा है जो मेरे देश के गरीबों के काम आए उसको लाने के एक तरड़ खोती है उस तरड़ के लिए हम कोशिश करते हैं और इसलिए समय का सदुपयोग करते हुए हम किस प्रकार से हमारे देश पर आगे ले जाएं उसके लिए सोचते हैं उसी को लिए करते रहते हैं उसी पर हम करना के लिए कोश्च प्रयास करते हैं